नमस्कार, मैं हूं MUKTA SINGH और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat। तो 2024 का चुनावी बिगुल बज चुका है, हालांकि तारीख की आधिकारिक घोषणा अभी नहीं की गई है। और इसी कड़ी में बीजेपी ने अपने एक सौ पंचानवे उम्मीदवारों की लिस्ट, पहली लिस्ट जारी कर दी है, जिसमें दिल्ली का दिल कहे जाने वाले chandni chowk में एक बड़ा बदलाव किया गया है। दो बार के सिटिंग एमपी और पूर्व मंत्री रहे डॉक्टर हर्षवर्धन का टिकट काटकर CAIT यानी confederation of all India traders के सेक्रेटरी जनरल प्रवीण खंडेलवाल को उम्मीदवार बनाया गया है। तो प्रवीण जी खुद हमारे साथ हैं। प्रवीण जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत धन्यवाद।
कैसा महसूस कर रहे हैं, पहली लिस्ट में अपना नाम आया और डॉक्टर हर्षवर्धन की जगह आपको टिकट दिया गया है, कैसा लग रहा है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक अनुशासित कार्यकर्ताओं की पार्टी है और जो भी नेतृत्व तय करता है हम सब कार्यकर्ता उसको मानते हैं। इस बार के चुनाव में नेतृत्व ने मुझे मौका दिया, उसके लिए मैं आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का और भाजपा के नेतृत्व का आभार मानता हूं। और एक छोटे कार्यकर्ता को बड़ी जिम्मेदारी पार्टी ने दी है और हम सब मिलकर के कार्यकर्ता उस जिम्मेदारी को बखूबी निभाएंगे और chandni chowk की लोकसभा सीट हम रिकॉर्ड मतों से जीत रहे हैं।
चलिए, वैसे भी जब से नाम अनाउंस हुआ होगा, अभी भी आप हम लोग के पास बैठे हैं, उसके पहले कई सारे इवेंट्स आप अटेंड करके आए हैं, तो अभी तो वैसे ही लोग आपको नहीं छोड़ रहे होंगे।
देखिए, चुनाव का असली मतलब क्या है? चुनाव का असली मतलब है कि आप लोगों के बीच में जाएं। कैंडिडेट को जनप्रतिनिधि कहते हैं, तो वो प्रतिनिधि किस काम का जो जन के बीच में ना जाए। तो जब आप जन के बीच में जाओगे तो 10 सुझाव, 10 समस्याएं, 10 व्यू आपको उनके सुनने को मिलेंगे और आपको समझने का मौका मिलता है। दूसरी तरफ आप <clears throat> अपनी पार्टी का प्रचार और अपनी पार्टी के जो विशेषताएं हैं वो आप अपने मतदाताओं को बता सकते हैं। तो चुनाव के लिए तो दिन रात एक करना पड़ता है। घर बैठ कर के कोई चुनाव जीता हो, ऐसा एग्जाम्पल मुझे तो आज तक नहीं मिला।
बिल्कुल, लेकिन आपको क्या लगता है डॉक्टर हर्षवर्धन का टिकट काट करके आपको टिकट मिला है, क्यों इस बार उनको टिकट नहीं मिला?
क्योंकि मैंने, मैंने जैसे आपसे कहा कि हमारे यहाँ जो नेतृत्व तय करता है उसका अनुसरण हम सब लोग करते हैं। और नेतृत्व ने इस बार जो भी तय किया तो पूरे chandni chowk संसदीय क्षेत्र के <clears throat> सभी भाजपा कार्यकर्ता बहुत उत्साह के साथ जुटे हैं। परसों रात को टिकट अनाउंस हुआ और उसके बाद से लेकर के <clears throat> कल हम, हमने पूरे chandni chowk के जो कार्यकर्ता हैं, उनके साथ में एक काफ़ी बड़ा एक मिलन हमने किया। वहीं उसके बाद लगातार कार्यक्रमों की श्रृंखला शुरू हो गई है। आज सुबह से लगभग मैं छः कार्यक्रम तो इन सभी कार्यक्रमों में जहाँ वरिष्ठ लोगों से मुलाकात हुई है, वहीं महिलाओं से, युवा वर्ग से और समाज के अन्य वर्गों से मुलाकात हुई। और जिस प्रकार का उत्साह पूरे लोकसभा क्षेत्र में देखने को मिला है, उससे निश्चित रूप से ये बात सामने आती है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जो 10 साल का कार्यकाल है, वो लोगों के दिल और दिमाग पर पूरी तरीके से असर कर रहा है और लोग ये मानते हैं कि मोदी जी का कोई विकल्प नहीं है।
अच्छा, जो मैंने अभी अभी क्योंकि हम लोग इसी के बारे में बात करें तो डॉक्टर हर्षवर्धन की बात की, आपकी जो सोशल मीडिया टीम है अभी से कहने लगी कि डॉक्टर हर्षवर्धन या जो अन्य एमपीज को नहीं जगह मिली है उनके नॉन परफॉर्मेंस के कारण उनका टिकट कटा है, तो आपके हिसाब से ये कितना सही है, ये कहना कितना सही है?
देखिए, अगर हम <clears throat> डॉक्टर हर्षवर्धन का परफॉर्मेंस रिकॉर्ड देखें तो पोलियो इस देश से एरेडिकेट करने में डॉक्टर हर्षवर्धन का बहुत बड़ा योगदान है, जिनको डब्ल्यू एच ओ ने भी सम्मानित किया। उसी प्रकार से जब वो स्वास्थ्य मंत्री रहे, दिल्ली सरकार में वो मंत्री रहे या और अन्य पदों पर रहे, उनकी उपलब्धियाँ अनगिनत हैं। तो नॉन परफॉर्मेंस किस बात की है? कोई नॉन परफॉर्मेंस नहीं है। उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो एक सक्सेसफुल पॉलिटिशियन का ट्रैक रिकॉर्ड है। अब निर्णय पार्टी का है तो हम सब कार्यकर्ता उस निर्णय को मान रहे हैं। हो सकता है डॉक्टर हर्षवर्धन के लिए पार्टी ने कोई और भूमिका तय कर रखी है, क्योंकि हमारे यहाँ भारतीय जनता पार्टी में कांग्रेस की तरीके से एक परिवार का शासन नहीं है। यहाँ हर छोटे से छोटे कार्यकर्ता को भी उसकी क्षमता के अनुसार काम मिलता है और इसीलिए बड़ी संख्या में लोग भाजपा से जुड़ते हैं।
तो प्रवीण जी, एक तरफ आप अपना पहला कदम संसद की ओर बढ़ा रहे हैं, दूसरी तरफ जैसे अभी हम लोग बात कर रहे हैं डॉक्टर हर्षवर्धन ने अपना रिटायरमेंट घोषित कर दिया, गौतम गंभीर ने बिना चुनाव लड़े ये डिक्लेयर कर दिया कि अब वो चुनाव नहीं लड़ेंगे। पवन सिंह, लोग टिकट पाने के लिए बेचैन रहते हैं, इतना इंतजार रहता है और उन्होंने टिकट पाने के बाद छोड़ दिया कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे। तो एक तरफ आपको ये नहीं लग रहा है कि लोगों का मोह भंग होता जा रहा है राजनीति से?
नहीं, देखिए, बिल्कुल ऐसा नहीं है। आपने जिन तीन लोगों का नाम लिया, डॉक्टर हर्षवर्धन अपने पेशे से डॉक्टर हैं, गौतम गंभीर देश के एक बड़े क्रिकेटर हैं और क्रिकेट से जुड़ी अनेक चीज़ों पर वो काम करते हैं। कमेंट्री एक बड़ा विषय है जो गौतम गंभीर देते हैं। और पवन सिंह जी का अपना एक अलग सर्कल है। तो कई बार ऐसा होता है कि <clears throat> जीवन में ऐसे बहुत से मौके आते हैं जब जब व्यक्ति को अन्य विषयों के लिए जिसमें उसकी रुचि है उस पर ध्यान देना पड़ता है। जैसे डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि वो टोबैको को खिलाफ जो उनका एक मिशन है वो उसमें अपना समय देना चाहेंगे। इसी प्रकार से गौतम गंभीर ने कहा कि क्रिकेट से जुड़े जो विषय है मैं उस पर समय देना चाहूँगा। इसीलिए पवन सिंह जी भी जो है वो उनके अपने विषय हैं तो वो उस पर समय देना चाहेंगे। तो इस पर कोई विवाद नहीं है। और हाँ, अगर वो चीख चीख के कह रहा हो कि मुझे टिकट दो, मुझे टिकट दो, और पार्टी अगर उनको टिकट ना दे, ऐसी स्थिति तो कई बार हुई नहीं थी।
एक बात तो है कि आप राजनीति में आ गए तो हर कुछ बड़ा नाप तोल के बोल रहे हैं, एकदम कहीं कुछ गड़बड़ी नहीं हो रही है।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, <laughs> ऐसा नहीं है।
चलिए अब मुद्दे पे आते हैं। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी का अलायंस पहली बार दिल्ली में कितना बड़ा चैलेंज है, पूरे सामंजस्य के साथ साथ आ रहे हैं।
अच्छा, आप मुझे एक बात बताएं, आप इसको अलायंस कैसे मानती है? अलायंस का मतलब क्या है? अलायंस का मतलब है कि कुछ सर्टेन इश्यूज के लिए एक साथ जुड़ जाएं और उसके इन फर्दरेंस ऑफ that काम करें। यही जहाँ तक मैं समझता हूँ अलायंस का यही मतलब है। अब यहाँ जो अलायंस है, जो सो कॉल्ड अलायंस जिसकी आप बात कर रही हैं, यहाँ क्या हो रहा है कि अब से पानी पी पी करके आम आदमी पार्टी राहुल गांधी को कोस रही है, राहुल गांधी और कांग्रेस की पार्टी केजरीवाल और उसकी पार्टी को कोस रही है। बड़ा अजीब विषय है कि यहाँ पर क्योंकि पॉलिटिकल कन्वीनियंस दिखाई दे रही है तो इन लोगों ने वो गठबंधन बना लिया है जिसको बेमेल गठबंधन कहते
नहीं, लेकिन देखिए पॉलिटिकल कन्वीनियंस कहिए जो भी कहिए, पहले जो भी गाली दे रहे हो अब तो नहीं दे रहे हैं क्योंकि अब साथ आ गए हैं।
हैं। नहीं, लेकिन लेकिन फिर नहीं, लेकिन ले, लेकिन लेकिन ऐसा कौन सा कारण है कि यहाँ पर अगर आपने हाथ मिलाया, पंजाब में क्यों नहीं मिलाया या और राज्यों में क्यों नहीं मिलाया?
दूसरी बात यह है कि पॉलिटिकल कन्वीनियंस भी राजनीति में तो
अगर अगर आपकी, इसका मतलब है दिल्ली के लिए आपकी अलग पॉलिसीज हैं, पंजाब के लिए दोनों दलों की अलग पॉलिसी है। ये किस प्रकार की डेमोक्रेसी, किस प्रकार की डेमोक्रेसी की हम बात कर रहे हैं? और दोनों के ऑन रिकॉर्ड है दोनों के, और आपके पास तो होंगे, आप, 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 आपके आर्काइव्स में सब सब चीज़ें होंगी। अलायंस बिल्कुल होना चाहिए, एनडीए का भी गठबंधन है, लेकिन एनडीए के गठबंधन में आप एक जगह दिखा दें जहां पर एनडीए के दो दल आपस में एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं।
अब देखिए पॉलिटिकल मोरालिटी की बात तो अब क्या की जाए, आप भी देख रहे हैं जिस जिसको आप लोग सबसे ज़्यादा गाली देते थे वो वो आपकी पार्टी में शामिल हो रहे हैं, तब उसका आप क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, ये देखिए, इसका देखिए पहली पहली बात तो ये है कि गठबंधन, बेमेल गठबंधन से इसका कोई ताल्लुक नहीं है, नंबर एक बात।
राजनीति में तो सब जायज़ है।
नंबर दो, अगर वाकई में उनका अलायंस सच्चा है तो वो पंजाब में क्यों नहीं कर रहे? या धीरे धीरे करके वो जो गठबंधन जिसकी भी आप चर्चा कर रही हैं सो कॉल्ड, उनमें धीरे धीरे करके लोग कैसे बाहर होते जा रहे हैं।
चलिए, तो आपके हिसाब से कोई चैलेंज नहीं है ये?
नहीं नहीं, चैलेंज इसलिए नहीं है कि एक तो वो कोई गठबंधन नहीं है, दूसरा प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का 10 साल के शासन का ट्रैक रिकॉर्ड, उसकी असाधारण सफलता और अनेक प्रकार की योजनाएं वो लोगों के सिर पर चढ़ करके बोल रही हैं, क्योंकि लोगों को लाभ मिला है। तो इसलिए चुनौती दूर दूर तक नहीं है। और इसीलिए मैं कहता हूं कि chandni chowk की सीट हम रिकॉर्ड मतों से जीते हैं।
चलो, आप chandni chowk की बात अभी आपने छेड़ी, तो chandni chowk में भी अगर आप देखिए तो ज़्यादातर वहाँ के जो एमएलए और पार्षद हैं वो आम आदमी पार्टी के हैं, तो बात साफ है कि ग्राउंड पर वो ज़्यादा सशक्त हैं, तो क्या ये एक बड़ी चुनौती नहीं होगी?
सशक्त नहीं है। अगर ये लोग तो पहले भी थे, तो दिल्ली में भाजपा की सातों सीटें क्यों आई? लोकसभा चुनाव के मुद्दे अलग हैं, <clears throat> विधानसभा चुनाव के मुद्दे अलग हैं और कॉरपोरेशन के चुनाव के मुद्दे अलग होते हैं। आप कॉरपोरेशन के जो मुद्दे हैं वो आप लोकसभा में नहीं कर सकते और लोकसभा के जो मुद्दे हैं वो आप कॉरपोरेशन नहीं कर सकते। तो ये कोई बैरोमीटर नहीं है कि अगर उनके पार्षद ज़्यादा हैं या उनके विधायक ज़्यादा हैं तो लोकसभा में वो जीत जाएंगे। अगर ऐसा हो तो फिर, फिर, फिर देश में तो सभी राज्यों में भाजपा की सरकार बनेगी ना। तो इसलिए ये, ये कयास जो है इनका मैं समझता हूँ कोई अर्थ नहीं है।
अच्छा, आपको टिकट मिला है तो जाहिर सी बात है व्यापारी संगठन तो बहुत ज़्यादा खुश होगा।
ना केवल व्यापारी, क्योंकि मैं chandni chowk में पला बड़ा हुआ हूँ, chandni chowk की गलियों में मैं खेला हूँ, यहीं से मैंने अपनी पढ़ाई की है और मैं लंबे अरसे से chandni chowk में रह रहा हूँ। chandni chowk की तहजीब को मैं अच्छी तरीके से जानता हूँ। तो व्यापारियों के अलावा चाहे वो आरडब्ल्यूए के लोग हों या अन्य वर्गों के लोग हों, सभी वर्गों ने कैंडिडेचर का समर्थन भी किया और पूरे उत्साह के साथ उसका स्वागत भी किया।
नहीं, क्योंकि CAIT के ज़रिए आप ना सिर्फ दिल्ली के बल्कि पूरे देश के छोटे ट्रेडर्स को रिप्रेजेंट करते हैं। तो एक सवाल मेरा ये है कि जो जीएसटी और डीमोनेटाइजेशन के जो पाथ ब्रेकिंग फैसले हुए थे, तो आप क्या मानते हैं कि आपको लगता है कि उससे छोटे और मीडियम वर्ग के ट्रेडर्स को नुकसान हुआ?
देखिए, नुकसान नहीं हुआ, प्रोसीजरल उसमें कुछ कमियां हैं। तो संसद में जाने का एक मौका ये भी होगा कि हम सरकार के साथ बातचीत करते हुए वो अगर कोई कमियां हैं तो उन कमियों को ठीक करें। उसके लिए संसद से बड़ा फोरम तो कोई दूसरा नहीं हो सकता ना जी। तो ये सीधी सी बात है।
आप हमेशा से ही अगर आप ऑर्गेनाइज्ड और बड़े रिटेल चेन के लिए हमेशा बड़े प्रखर विरोधी रहे हैं उसके, तो अगर आप एमपी बनते हैं तो क्या ये विरोध जारी रहेगा?
देखिए, विरोध मेरिट पर है।
हिंदुस्तान में कोई भी व्यापार करे तो भारत के कानूनों को मानना होगा। ये मैं नहीं कहता, ये आपको भी यही कहना पड़ेगा, भारत का संविधान भी यही कहता है और हम भी वही बात कर रहे हैं। तो इसलिए उसमें कहीं कोई डाइल्यूशन नहीं है। जो भारत के कानून का, भारत के संविधान का पालन करेगा, उसके लिए भारत के दरवाजे खुले हैं। और यही मूल रूप से हमारा आशय है जिस पर हम इतने लंबे समय से बातचीत करते आ रहे हैं।
जैसे आपने कहा कि आप Chandni chowk में ही पले बड़े हैं, वहाँ पर आपका बहुत समय गुजरा है। कौन-कौन से बड़े मुद्दे हैं जिसे लेकर आप चुनाव में उतरेंगे, और अगर आप एमपी बनते हैं तो Chandni chowk में कौन से बड़े बदलाव दिखेंगे?
देखिए, दो बात, दो बातें हैं। अभी एक दिन हुआ है लोगों के साथ मिलने का। जब हम लोगों के साथ में मिलेंगे, जब हम बातचीत करेंगे तो हमें मुद्दे भी पता लगेंगे। मैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो मुद्दे ज़मीनी मुद्दे हैं। आम आदमी क्या चाहता है? आम आदमी सुख चैन की ज़िंदगी चाहता है। अगर उसको कोई व्यापार करना है तो बिना किसी तकलीफ़ के उसको व्यापार करने का जो जो भी लाइसेंस लेना है उसको वो मिल जाए, उसको गैस मिल जाए, चूल्हा मिल जाए, पानी मिल जाए और रोज़मर्रा की ज़रूरतें मिल जाए। इससे ज़्यादा आम आदमी की डिमांड इससे ज़्यादा नहीं है। लेकिन Chandni chowk जो क्षेत्र है वो इतना बड़ा है कि जो व्यवस्था Chandni chowk में अगर चाहिए वो व्यवस्था की आवश्यकता अशोक विहार में नहीं होगी, जिसकी अशोक विहार में होगी उसकी शालीमार बाग में नहीं होगी। तो हर गली हर मोहल्ले समस्याएँ मुद्दे बदलते रहेंगे। चुनाव प्रचार में हमने ये भी एक तय किया है कि जितने भी ऐसे मुद्दे आएंगे उन सारे मुद्दों को हम नोट करेंगे और ये निश्चित है कि हर मुद्दे का समाधान होगा, <clears throat> क्योंकि हमारा मानना है कि यदि ठोस और ईमानदार प्रयास किए जाएं तो कोई भी समस्या ऐसी नहीं है जो सुलझ नहीं सकती है।
बिल्कुल, ये आपने बहुत ही अच्छी बात कही कि अगर ठोस और ईमानदार प्रयास किया जाए तो कोई भी समस्या ऐसी नहीं जो सुलझ नहीं सकती। एक आखिरी सवाल, आपको लगता है कि राम लहर के बाद मोदी लहर और बढ़ गई है? राम मंदिर का उद्घाटन हुआ तो कहीं ना कहीं ये जो मोदी लहर है और ज़्यादा बढ़ गई है।
देखिए, राम मंदिर का उद्घाटन देश की एक बहुत बड़ी ऐतिहासिक घटना है और जब हम प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की सफलताओं को कसौटी पर अगर हम कसते हैं तो आम आदमी के जीवन में क्या परिवर्तन आया, अगर हम उन बैरोमीटर्स की बात करें तो सारे बैरोमीटर्स पर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और उनका शासन पूरी तरीके से खरा उतरता है। आप एयरपोर्ट की बात करें, आप नई ट्रेन की बात करें, रेलवे स्टेशन की बात करें, इलेक्ट्रिफिकेशन की बात करें, आप देश में सड़कों के जाल की बात करें, आप हाईवे की बात करें, आप ये पहले जो चूल्हे जलते थे उसकी जगह उज्ज्वला योजना की बात करें, वो कौन सी चीज़ें हैं जो आम आदमी को पिंच करती हैं और वो कौन सा प्रयास है जो पिछले दस सालों में प्रधानमंत्री मोदी ने नहीं किया। तो इसलिए <clears throat> मोदी जी की सफलता और मोदी जी का ट्रैक रिकॉर्ड वो हमारे कैंपेन का मुख्य आधार है।
तो अब की बार 400 पार।
अब की बार 400 से अधिक पार।
चलिए, तो आप चलते चलते कुछ कहना चाहेंगे दर्शकों को?
बस मैं केवल इतना ही कहना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के अगले जो पाँच साल हैं उसमें देश में बहुत परिवर्तन आएंगे और जो प्रधानमंत्री जी का विज़न है पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी को बनाना, भारत की सांस्कृतिक, सामाजिक, धार्मिक और अन्य विषयों की समरसता को लगातार उसमें वृद्धि करना, वो निश्चित रूप से होगा। और इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि इस बार के चुनाव में तीसरी बार नरेंद्र मोदी जी के शासन का वातावरण तैयार है। और मैं सभी लोगों से ये आग्रह करूंगा कि वो अपने अपने क्षेत्रों में जहां पर भी वो रहते हैं वहां पर भारतीय जनता पार्टी को वोट दें, क्योंकि हमारा जो कैंडिडेट है वो कमल का निशान है, व्यक्ति केवल उसका रिप्रेजेंटेटिव है।
चलिए, तो प्रवीण जी, एक बार फिर से Shreshth Bharat की तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई and we wish you all the best.
Thank you.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.